अब यहाँ पर पक्षी मा के गर्व में समाधी लगा करके प्रभू के चिंतन में डूब गए इधर व्यास जी कहते बेटा जल्दी से बाहर आओ तुमारी मैया को कश्ट हो रहा है लेकिन सुकदेव जी कहते पिताजी में बाहर नहीं आऊंगा क्यों कि बाहर आओंगा तो संसार की माया हमको पकड़ लेगे और ये माया है ना बहुत सक्तिसाली है अगर विक्ति एक वार इस माया के जंजाल में फस गया तो वहां से बाहर निकलना बड़ा मुस्किल हो जाएगा हम सब उसी माया में फसे हुए है यहां से अगर निकलना है तो भगवान माया के पती कौन है भगवान है भगवान का भजन करना होगा व्यास जी बोले कि तुम्हारी मा को कश्ट हो रहा है अब तो आजाओ सुकदेव जी बोले हम नहीं आएंगे हमको यहां बड़ा आनंदा रहा है देखो मा के गर्व के वीतर माया का प्रभाव नहीं होता इसलिए जब बालक गर्व में होता है न नौ मैने भगवान को याद करता है और भगवान से प्रार्तना करता है प्रभू एक बार यहां से निकाल दो मा के गर्ब में बढ़ा पीडा होता है कस्ट मिलता है बालक को जब मा खुब तिखा खाए तो उसके कोमल सरीर को जलन होता है बहुत प्रकार के कीडे काडते हैं कस्ट होता है और भगवान का स्तुती करता है बालक कस्ट से तडप करके प्रभू को याद करता है बार बार प्रार्थना करता है प्रभू एक बार हमको बहार निकाल दीजे फिर हम आपको भूलेंगे नहीं हे नात हम हमेशा आपको याद करेंगे लेकिन भगवान जैसे बाहर आने को देते हैं संसार में आते ही बच्चा रोता है और थोड़ा सा बड़ा होता है उसके मम्मी पापा कहते बेटा मम्मी बोलो, पापा बोलो, बुआ बोलो, मोसी बोलो यही चकर में भश जाता है, प्यार से बोलो सब कोई खुद को पहचानने में लगे हुए हैं खुद को पहचानाते हैं हम तुमारे ये लगते हैं, हम ये हैं, हम रिस्ते में वो हैं लेकिन उस बालक को ये नहीं बताया कि तुमारा अपना भगवान है उनको याद करो, उनको जानो, उनको पहचानो, ये नहीं सिखाया है अगर बच्पन से आप भगवान के बारे में सुनाना प्रारंब करोगे न तो आपका बेटा विद्वान होगा, आपका बच्चा भक्त होगा इसलिए बच्पन ऐसा समय, बच्पन ऐसा काल है उस समय आप जो कुछ भी प्रदान करो, वो बच्चा ग्रहण कर लेता है ये बात बिल्कुल सकते है, आपके घर में चोटा सा बालक है आप लोग जो माताएं कताएं सुन रही हैं, आप अपने बच्चों को जरूर बच्पन से ही सिखाईए कहते हैं हर बच्चों के प्रधम गुरू कौन होते हैं, मा माता पिता बालक के प्रधम गुरू हैं, और माता पिता जो बताते हैं, वही बच्चे सुईकार करते हैं अब चोटे बच्चे हैं तो आप जो बताओगे वो मानेगा नहीं आप कहोगे कि बेटा ये करो वो करो तो उसको कुछ भी समझ में नहीं आएगा जब तक आप अपने सुभाव में अपने हर दिन आप अच्छी-ची कर्म करोगे तो बच्चा उस कर्म को देख करके जरूर सिखेगा अगर घर की मा उस बालक की मा रोज उठकर के स्नान करती है पुजा पाट करती है ध्यान करती है घर का काम करती है तो मा को देख देख करके उस बच्चा को लगेगा कि हमारा पहला काम यही है हमें उठ करके शनान करना चाहिए, पूजन करना चाहिए, भगवान के मंदिर में बैट करके थोड़ी देर माला जाप करना चाहिए, वह सीख लेगा लेकिन आप सुबह उड़ते ही मोबाइल लेकर बैठ जाते हो तो उसको लगता है कि पहला काम मोबाइल देखना होता है प्यार से बोलो बच्चा कभी आपके सिखाने से नहीं सिखेगा आपके विवहार से सिखेगा